Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 25 October 2021। तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। देखिए, अगर कोई भी व्यक्ति प्रारंभ और ऑप्शनल कोर्स एक साथ अवेल कर रहे हैं तो उनके पास डिस्काउंट होगा 5% का और 10% का, जैसा कि यहाँ पर गिवन है। देखिए, एक प्रॉब्लम आ रही है, कई सारे स्टूडेंट्स का ये कंसर्न रहा है कि उनकी कॉल्स पिक नहीं हो पाई हैं। क्योंकि मल्टीपल कोर्सेज एक साथ लॉन्च कर दिए गए हैं, इसलिए कॉल्स का फ्लो बहुत ज़्यादा है। कई सारे लोग कॉल्स पिक कर रहे हैं, स्टिल हम कई सारी कॉल्स मिस कर दे रहे हैं। अगर आपकी कॉल मिस होती है तो आपके पास एक अल्टरनेटिव तो ये होगा कि आप सिंपली इस मेल पर अपनी जो भी क्वेरी है उसे भेज दें। अगर आप इस मेल पर अपनी क्वेरी नहीं भी भेज रहे हैं तो आप इस बात से आश्वस्त रहिए कि अगर आपकी कॉल नहीं भी पिक हुई है तो या तो उस दिन या उसके अगले दिन आपको कॉल बैक मिल जाएगी। ऐसा बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ हुआ भी होगा जिनकी कॉल मिस हुई होगी, उन्हें कॉल बैक मिल गया होगा। ठीक है, जो हमारा फर्स्ट आर्टिकल है वो अभ्यास के बारे में है। डीआरडीओ ने इसे डेवलप किया है, defence research and development organisation ने। क्या है ये? देखिए, अभी इसकी जो फ्लाइट टेस्ट है उसे सक्सेसफुली कंडक्ट किया गया है। इसे नाम दिया गया है हीट, जिसका फुल फॉर्म है high speed expendable aerial target. Orissa का जो चंडीपुर का इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज है वहीं पर इसे टेस्ट किया गया है। सबसे पहले तो अभ्यास क्या है? अभ्यास एक ड्रोन है जिसे आप अनमैन्ड एरियल व्हीकल या यूएवी भी कहते हैं। इसे इंडिजीनियसली हमने डेवलप किया है, खुद ही बनाया है, किसी की मदद नहीं ली है। इसका हम करेंगे क्या? कई बार हमें मिसाइल्स को टेस्ट करना होता है। मिसाइल्स को इस तरीके से टेस्ट करना होता है कि अगर उनके सामने कोई फाइटर जेट आ जाएगा, कोई फ्लाइंग ऑब्जेक्ट आ जाएगा, तो क्या वो उसको हिट कर पाएंगे? तो टेस्ट करने के लिए हमें किसी फ्लाइंग ऑब्जेक्ट को हिट करने की आवश्यकता पड़ती है। तो ये एक टारगेट की तरह वर्क करेगा। बताओ, मैं अगर किसी मिसाइल को टेस्ट करना है तो हम अभ्यास, ये जो ड्रोन है, इसे छोड़ देंगे। अब ये अपनी वेलोसिटी के साथ उड़ता हुआ जा रहा होगा और फिर हम मिसाइल से इसे हिट करके देखेंगे कि हमारी मिसाइल जो मूविंग टारगेट्स हैं उन्हें हिट करने में कैपेबल है या नहीं है, एरियल टारगेट्स को हिट करने में कैपेबल है या नहीं है। इसे डीआरडीओ की ही एक जो विंग है एडीई, एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टैब्लिशमेंट, उन्होंने डेवलप किया है। फीचर्स में देखिए, एक स्मॉल गैस टरबाइन इंजन है, इसकी वजह से ये लंबे समय तक सबसोनिक स्पीड से उड़ सकता है, मतलब साउंड से कम स्पीड को सबसोनिक स्पीड कहा जाता है। इसमें MSME based inertial navigation system है, मतलब ये अपने आप अगर आपने टारगेट सेट कर दिया है तो अपना मूवमेंट डिसाइड कर सकता है। इसे लैपटॉप के जरिए कंट्रोल किया जा सकता है अगर चाहें तो, फुली ऑटोनॉमस है। अगर आपने इसका पाथ, इसकी स्पीड को डिटरमाइन कर दिया है तो वो अपने हिसाब से फ्लो करता रहेगा। फर्दर आप चाहें तो इसे कंट्रोल भी कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल आमुर फाल्कन्स के बारे में है। हाल ही में आमुर फाल्कन्स मणिपुर का जो डिस्ट्रिक्ट है तामिंगलोंग, वहाँ पर देखे गए। कोई नई बात नहीं है, एनुअल स्टॉप ओवर है, ये हर साल यहाँ पर आते हैं। हर साल आते हैं तो हर साल न्यूज़ में भी आ जाते हैं और प्रश्न कभी भी पूछा जा सकता है, इसलिए हम खुद को तैयार रखते हैं। आमुर फाल्कॉन्स, इन्हें फाल्को आमुरेंसिस के नाम से पुकारा जाता है, साइंटिफिक नेम है इनका। ये दुनिया की सबसे लंबी दूरी पर ट्रेवल करने वाले माइग्रेटरी रैप्टर्स में से एक है। शिकारी पक्षी जो शिकार करके अपना भोजन लेते हैं। फाल्कन फैमिली से ही बिलोंग करता है आमुर फाल्कन। ये यूजुअली साइबेरिया और नदर्न चाइना में पाए जाते हैं, लेकिन जब वहाँ पर सर्दियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, टेम्परेचर माइनस में चला जाता है, तभी माइग्रेट कर जाते हैं सदर्न अफ्रीका की ओर, एशिया की ओर। इनका जो माइग्रेशन होता है वो India में होता है और अरेबियन सी के आसपास के जो रीजन्स हैं, सदर्न अफ्रीका का जो रीजन है वहाँ पर होता है। डोयांग लेक जो नागालैंड में है, वहाँ पर आमुर फाल्कन्स हर साल अपने एनुअल माइग्रेशन के पाथवे के रूप में आते हैं और रुकते हैं। खाते क्या हैं? जैसे कि मैंने कहा शिकारी पक्षी हैं, तो ड्रैगन फ्लाइज और इंसेक्ट का शिकार किया करते हैं अपने भोजन के लिए। आईयूसीएन का स्टेटस है इनका least concern. Indian wild life protection act of 1972 और कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीसीज यानी कि सीएमएस में भी इन्हें प्रोटेक्ट किया गया है। आईयूसीएन स्टेटस संज्ञान में रखिएगा। अब लीस्ट कंसर्न है, आपसे बोल देंगे वल्नरेबल है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, तो कंफ्यूजन होगी, बट है ये लीस्ट कंसर्न, ठीक है। यहाँ पर इलीगल ट्रैपिंग की जाती है, इन्हें पकड़ के मार दिया जाता है इनके माइग्रेशन पाथवे के दौरान। जो इनका फीडिंग ग्राउंड है जहाँ पर ये रुकते हैं, लैंड यूज़ के चेंज होने की वजह से वो भी खत्म हो रहा है, इसी वजह से इनकी संख्या में धीमे धीमे कमी देखी जा रही है। हमारा next article zero waste cities challenge के बारे में है। Water aid circular economy network ने अभी अनाउंस किया है अपने फाइनलिस्ट को अपने जीरो वेस्ट सिटीज चैलेंज के डोमेन में। वाटर एड है क्या? ये यूके बेस्ड एक इंटरनेशनल एनजीओ है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन। इन्होंने ये चैलेंज शुरू किया था, जीरो वेस्ट सिटीज चैलेंज। ये चैलेंज तीन सिटीज में कंडक्ट किया गया था, जोहान्सबर्ग में जो कि साउथ अफ्रीका की सबसे बड़ी सिटी है, हो चिन मिन सिटी जो कि वियतनाम में है, और गुवाहाटी आसाम आप जानते ही होंगे। कंपटीशन का उद्देश्य ये था कि हम सॉल्यूशंस ट्रैप करें, जो हमारे पास रिसोर्सेस हैं उनको हम कैसे इफिशिएंटली इस्तेमाल कर पाएंगे, वेस्ट कलेक्शन कैसे बढ़िया हो सकता है, जो भी कचरा हम इकट्ठा कर रहे हैं हम उसे कैसे रिसाइकिल कर सकते हैं। तो साउथ अफ्रीका, वियतनाम और India में ये चैलेंज कंडक्ट किया गया। ये एक प्रोग्राम का हिस्सा था जिसके जरिए हम सर्कुलर इकोनॉमी को इनकरेज करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि इंक्लूसिव लाइवलीहुड की अपॉर्चुनिटीज शहरों में क्रिएट की जा सके। अब ये सर्कुलर इकोनॉमी का भला क्या मतलब होता है?
सर्कुलर इकोनॉमी एक ऐसा मॉडल है प्रोडक्शन और कंजम्पशन का जिसमें कई सारे कंपोनेंट इन्वॉल्व होते हैं, जैसे कि एक प्रोडक्ट आपने परचेज किया, उसे यूज करने के बाद ट्रैश बना दिया, यानी कि कचरे में फेंक दिया। अब ये सर्कुलर इकोनॉमी में नहीं गया। कई बार ये होता है कि हम अपने मोबाइल को बिना खराब किए ही, मीन्स वो आउट ऑफ यूज नहीं हुआ है, यूज में ही है, लेकिन हम एक नया मोबाइल फ़ोन ले लेते हैं और उसे किनारे कर देते हैं, थोड़े दिनों के बाद हम उसका इस्तेमाल बंद कर देते हैं। इसमें कई सारी चीज़ें होती हैं, sharing, leasing, reusing, repairing, refurbishing, recycling. अब इसमें होता क्या है कि अगर मान लीजिए एक मोबाइल है, आप उसे नया खरीदने की बजाय रिपेयर करवाते हैं, तो जो एक पर्सन उसकी रिपेयरिंग में इन्वॉल्व है उसे जॉब मिल जाएगी, या फिर आप उसे जो कलेक्शन सेंटर्स हैं वहां पर दे देते हैं तो उसके जो कंपोनेंट यूज होने वाले हैं उन्हें रीयूज करके नए तरीके से मैन्युफैक्चर कर लिया जाएगा, या हम उसे रिसाइकिल कर लेंगे तो रिसाइकलिंग का जो प्रोसेस है उसमें कई सारे लोग एम्प्लॉयड हो जाएंगे। मतलब जो इकॉनमी है उसका एक सर्कल क्रिएट हो, ना कि एक आर्टिकल उसका प्रोडक्शन होने के बाद सीधा ट्रैश में कन्वर्ट हो जाए। तो अगर हम इसे आसानी से बढ़िया से कर पाते हैं तो हम वेस्ट, पॉल्यूशन, क्लाइमेट चेंज और बायोडाइवर्सिटी लॉस जैसे कई सारी समस्याओं से थोड़ी बहुत राहत पा सकेंगे, बिकॉज जो कचरा है हम उसे कम करेंगे, हम उसे सर्कुलर इकोनॉमी में, रिसाइकलिंग में, रिपेयरिंग में इन्वॉल्व कर देंगे। ठीक है, टेन थाउजेंड यूरो अवार्ड करने की बात की गई है टू इनोवेशन सॉल्यूशंस को इस चैलेंज के तहत, जिन्होंने वेस्ट को रिड्यूस करने के लिए या रिसोर्स इफिशियंसी के लिए बढ़िया काम किया है इन तीनों सिटीज में। यहाँ पर एंटरप्रेन्योर्स जो हैं उनसे ये कहा जाता है कि आप इनोवेटिव बिजनेस आइडिया लेकर आइए, अगर आपका आइडिया बढ़िया लगा तो हम आपको रिवॉर्ड करेंगे। दो विनर्स को चूज किया गया है, श्री गुरु प्लास्टिक को और इनसाइड आउट को, क्योंकि उन्होंने सर्कुलर इकोनॉमी और प्लास्टिक के यूसेज को रिड्यूस करने के लिए अपने सॉल्यूशंस दिए थे। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल हॉर्नबिल्स के बारे में है। दो ऑर्गेनाइजेशन के साइंटिस्ट ने अपनी स्टडीज में ये पाया कि जो फ्रूटिंग प्लांट्स हैं, ऐसे पौधे जिनमें फल आते हैं, और हॉर्नबिल्स यानी कि ये पक्षी, ये आपस में एक दूसरे को प्रभावित करते हैं अपने डिस्ट्रीब्यूशन को। नामदफा टाइगर रिजर्व के भीतर की बात चल रही है। मतलब जहां पर फ्रूटिंग प्लांट्स होंगे वहां पर ज्यादा हॉर्नबिल्स जाएंगे, और जहां पर हॉर्नबिल्स ज्यादा हैं वहां फ्रूटिंग प्लांट्स होंगे। अब भला ये कैसे हो रहा है? क्योंकि ये दोनों आपस में सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में होते हैं। सिम्बायोटिक रिलेशनशिप का मतलब ये है कि हॉर्नबिल्स से इन फ्रूटिंग प्लांट्स को फायदा होता है और फ्रूटिंग प्लांट्स से इन हॉर्नबिल्स को फायदा होता है। कैसे? ये जो हॉर्नबिल्स हैं ये ऐसे फ्रूटिंग प्लांट से अट्रैक्ट होते हैं अपने खाने के लिए, उन्हें यहाँ बढ़िया अच्छा खाना मिल जाता है, और जब वहाँ पर जाते हैं तो जो उनके सीड्स होते हैं वो इनकी बॉडी पार्ट के साथ अटैच हो जाते हैं और इन्हें अलग जगह पे ये स्कैटर कर देते हैं, डिस्पर्स कर देते हैं। इस वजह से कई सारे और फ्रूटिंग प्लांट के जो ऑर्चर्ड्स हैं या जो ग्रुप्स हैं पौधों के, पेड़ों के, वो तैयार हो जाते हैं। जो फॉरेस्ट के पैचेस हैं उनमें जो एक रेयर ट्री है जैसे कि कैनेरियम, उसे इन्वॉल्व किया गया, जो हॉर्नबिल्स को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है, फूड के लिए वहाँ पर वो जाते हैं और हॉर्नबिल्स उसके सीड्स को डिस्पर्स करते हैं, डिस्पर्स करते हैं मतलब बिखेरते हैं। जो हॉर्नबिल्स होते हैं इनको नाम मिलता है इनके हॉर्न लाइक स्ट्रक्चर की वजह से, जो इनके बीक यानी चोंच के ऊपर पाया जाता है, जिसे कास कहा जाता है। ये, ये एक सींगनुमा आकृति होती है, ठीक है, तो इसी वजह से इन्हें हॉर्नबिल नाम दे दिया गया है। फर्दर जो हॉर्नबिल का डिस्ट्रीब्यूशन है वो आपको सब सहारन अफ्रीका में मिलेगा, यानी कि अफ्रीका के जो सहारा का रीजन है उसके नीचे वाले हिस्से में, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, फिलीपींस में, इंडोनेशिया में और सोलोमन आइलैंड में। India में ये मेजरली वेस्टर्न घाट में और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में देखे जाते हैं। हॉर्नबिल्स बिगेस्ट फ्यूजीवर्स माने जाते हैं, यानी कि ये फ्रूट ईटिंग बर्ड्स हैं, ये फल खाते हैं, एशियन रेन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। नौ प्रकार की प्रजातियां India में हॉर्नबिल्स की पाई जाती हैं, सभी के नाम आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है। हमारा next article Banni buffalo IVF के बारे में है। पहला आईवीएफ काफ इसी बफेलो ब्रीड से बर्थ लेता है, जन्म लेता है। इस ब्रीड का नाम है बन्नी। ये बफेलो की एक ब्रीड है, प्रजाति है। ऐसा कहा जा रहा है कि इस आईवीएफ काफ के जन्म लेने के बाद India में जो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन का मैकेनिज्म है वो अपने नेक्स्ट लेवल पे पहुंच गया है। सबसे पहले तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या होता है? इन विट्रो, पहले तो मैं इन विट्रो का मतलब बता देता हूं। इन विट्रो का मतलब होता है within the glass. Latin word है इन विट्रो, इसका मतलब होता है ग्लास के भीतर, मतलब कांच का जो भी एक बर्तन है उसमें ये फर्टिलाइजेशन करवाया जाता है। आपको आइडिया लग गया होगा कि लैब में करवाया जाता है। ये कैटल्स और ह्यूमंस दोनों में ही हो सकता है। इसमें करते क्या है कि जो फीमेल है उनका जो ओवा है या फिर एग है उसे लेते हैं और जो मेल है उसका स्पर्म लेते हैं, उसको फर्टिलाइज करवाया जाता है एक कल्चर्ड मीडियम में, लेबोरेटरी में। जब वो फर्टिलाइज हो जाते हैं और एम्ब्रायो कल्चर स्टार्ट होता है तब उसे वापस से फीमेल में इम्प्लांट कर दिया जाता है उसके यूट्रस में। मतलब जो बच्चा पैदा होगा वो तो फीमेल के यूट्रस से ही पैदा होगा, लेकिन उनका जो फर्टिलाइजेशन है वो हम लैब में करवा देंगे। ऐसा कई बार इसलिए किया जाता है because sperm counts मान लीजिए कम है या एग काउंट्स कम है और जो फर्टिलाइजेशन है वो विद इन बॉडी नहीं हो पा रहा है, तो उसे विद इन लैब करवा दिया जाता है और बाद में जो बच्चा है उसे यूट्रस में डाल दिया जाता है। तो एक असिस्ट, जो रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी है उसके असिस्टेंस का एक मैकेनिज्म है। इसी प्रक्रिया का इस्तेमाल करके यहाँ पर इस काफ को जन्म दिलवाया गया है। छह बन्नी आईवीएफ प्रेगनेंसीज कंडक्ट की गई थी, जिनमें अभी एक बच्चा ये पैदा हुआ है। एक फार्मर है विनय एलवाला, जो कि सुशीला एग्रो फार्म का हिस्सा है। धनेज जो सोमनाथ डिस्ट्रिक्ट में है गुजरात में, वहीं पर इस काफ ने जन्म लिया है। खैर ये मैन्युअल डिटेल्स आपके काम की नहीं है। इसके बाद एक रास्ता खुल जाता है कि हम बन्नी बफेलो जो कि काफ़ी रेयर स्पीसीज है उसका मास प्रोडक्शन कर सकते हैं।
एक्सट्रीम वेदर कंडीशन में भी ये बफेलो की प्रजाति बहुत बढ़िया काम करती है। वाटर स्केर्स एटमॉस्फेयर में भी इनका जो मिल्क प्रोडक्शन है वो काफ़ी अच्छा होता है और ये 16 लीटर तक पर डे मिल्क दे सकते हैं। इन्हें कुची या फिर कुंडी भी पुकारा जाता है, जो वहाँ के लोकल कम्युनिटीज़ हैं, मालधारीज, उनके द्वारा। इनका जेनेटिक मेकअप थोड़ा डिफरेंट है बाकी के जो कॉमन ब्रीड्स हैं उनसे, इसीलिए इनका मिल्क प्रोडक्शन पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा होता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल बराक वैली के बारे में है। एक एसएमईज इंडिविजुअल ने कंट्रोवर्सी क्रिएट कर दी। उन्होंने ये बोल दिया कि आसाम का बाइफर्केशन होना चाहिए और एक नया राज्य बनना चाहिए, बराक वैली स्टेट। देखिए, इंडियन स्टेट ऑफ आसाम का ये जो नीचे का हिस्सा है, बिल्कुल साउथ का, उसके तीन डिस्ट्रिक्ट बराक वैली में आते हैं। वो तीन हैं चाचर, करीमगंज और हैलाकंडी। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट सिटी है सिलचर। वो कह रहे हैं इन तीनों को मर्ज करके आप बराक वैली स्टेट बनाओ। नाम इसे इसलिए मिला है बराक वैली बिकॉज यहाँ से बराक रिवर फ्लो करती है। उनका ये कहना है कि यहाँ पर जो लैंग्वेज बोली जाती है वो मेजरली बंगाली है, लेकिन असमीज लैंग्वेज और कल्चर को यहाँ पे फोर्स किया जाता है, इम्पोज किया जाता है। इस संबंध में दो लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है, क्योंकि वहाँ के जो असमीज इंडिविजुअल्स हैं उनका ये कहना है कि असमीज कल्चर और लैंग्वेज की इंसल्ट है। यहाँ पर कुछ रिवीजन के लिए स्टेटमेंट है। अभ्यास autonomous rocket military artillery system है, गलत है, हमने पढ़ा कि ये ड्रोन है, अनमैन्ड एरियल व्हीकल है। Amur falcon IUCN status endangered है, गलत है, हमने देखा था कि ये लीस्ट कंसर्न है। हॉर्नबिल्स, इनकी सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होती है कई सारे कैनोपी ट्रीज के साथ ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में, सही है। बन्नी बफेलो आईवीएफ ये एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस में भी अच्छा काम करते हैं, वाटर स्केस एटमॉस्फेयर में रह सकते हैं और सोलह लीटर तक एक दिन में दूध दे सकते हैं, ये सही है। बराक वैली वेस्ट बंगाल में है, बिल्कुल गलत है, ये आसाम के सदर्न पार्ट में है। तो आज का ये सेशन हम यहीं पे समाप्त करेंगे। सेशन की वीडियो आपको ONLYIAS के TELEGRAM Channel पे मिल जाएगी, वहाँ से आप इसे डाउनलोड करके रिवाइज कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।